इस तरह के सवाल आपको पेपर में बहुत ही अधिक देखने को मिलता है, जिसमें साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज का अंतर दिया हुआ रहेगा, मूलधन दिया हुआ रहेगा, तो कभी अंतर पूछ लेगा, कभी आपसे दर पूछ लेगा, ठीक है। तो देखिए क्वेश्चन क्या कहता है, चार प्रतिशत वार्षिक दर से दो वर्ष में किसी धन के चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज में अंतर आठ रुपया, ठीक है। तो हमें मूलधन निकालना है, ठीक है। देखिए समय आपको दो वर्ष दिया हुआ है, दर दिया हुआ है चार प्रतिशत, चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज में अंतर आठ रुपया दिया है, ठीक है। देखिए आपको हम पहले दो वर्ष के लिए ट्रिक बताते हैं, उसके बाद तीन वर्ष के लिए बताएंगे, फिर चार वर्ष के लिए बताएंगे, फिर पाँच वर्ष के लिए बताएंगे, ठीक है। फिलहाल हम लोग दो वर्ष के लिए सीखते हैं। दो वर्ष के लिए ट्रिक सीखेंगे, ट्रिक दो वर्ष के लिए, ठीक है, दो वर्ष के लिए। देखिए क्या ट्रिक है वो समझिएगा, अंतर बराबर ट्रिक है, ठीक है, पी आर स्क्वायर बटे सौ का स्क्वायर, ठीक है। पी होता है मूलधन, आर होता है दर, ठीक है। अब देखिए दर दिया हुआ है चार प्रतिशत, ठीक है, तो पी निकालना है तो पी को छोड़ दिए, यहाँ लिखेंगे चार गुना चार, ठीक है, और बट्टे में लिखेंगे एक पर चार जीरो, ठीक है। देखिए यहाँ चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज में अंतर दिया हुआ है आठ रुपया, तो अंतर के जगह अंतर रख देंगे, ठीक है। अब इसको हम हल कर देंगे, आंसर आ जाएगा। देखिए काटिए, चार दूना आठ, अब दो दूनी चार, अब देखिए दो से काटेंगे, दो पचे दस, एक जीरो दो जीरो तीन जीरो, तीन जीरो यहाँ बैठ जाएगा, ठीक है। यानी मूलधन बराबर कितना आ गया, पाँच हजार रुपया, ठीक है। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। किसी धन के तीन वर्ष के चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज में अंतर इकतीस रुपया है, यदि ब्याज की वार्षिक दर दस प्रतिशत है तो वह मूलधन ज्ञात करना है, ठीक है। देखिए समय आपको अब दिया हुआ है तीन वर्ष, चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज में अंतर दिया हुआ है इकतीस रुपया, ठीक है, और दर दिया हुआ है दस प्रतिशत, तो हमें मूलधन निकालना है, ठीक है। देखिए आपको अब समय दिया हुआ है तीन वर्ष, तो तीन वर्ष के लिए ट्रिक आपको बताते हैं, ट्रिक तीन वर्ष के लिए, ठीक है। पी आर स्क्वायर इंटू तीन सौ प्लस are बटे सौ के क्यू, ठीक है। अब ध्यान से समझिएगा, देखिए चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज में अंतर दिया हुआ है इकतीस रुपया, तो अंतर के जगह अंतर को रख देंगे, ठीक है, बराबर दे देते हैं। ये अंतर बराबर सूत्र है चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज के।
अब देखिए मूलधन हमें निकालना है तो मूलधन पी छोड़ दिए, आर दिया हुआ है दस प्रतिशत, तो लिखेंगे दस गुना दस। अब देखिए यहाँ हम रखेंगे दस प्रतिशत, इसको जोड़ेंगे तो तीन सौ दस हो जाएगा, इंटू के मतलब होता है गुना, तो तीन सौ दस, और बट्टे में हम लिखेंगे के जीरो छः जीरो हो जाएगा, छः जीरो। अब इसको हल कर दीजिए, आंसर आ जाएगा। एक जीरो से एक जीरो काट दिए, ठीक है, फिर यहाँ एक जीरो से एक जीरो, फिर यहाँ एक जीरो से एक जीरो काट दिए, ठीक है। अब देखिए इकतीस से इकतीस काट दिए तो मूलधन बराबर आ गया एक हजार रुपया, यानी ऑप्शन नंबर ए।